बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब चलते हैं calculation of median for continuous frequency distribution. अभी हमने किया है डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए काम, अब हम करते हैं कॉन्टीन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। अब कॉन्टीन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का मैंने आपको बताया था कि जब हमारे पास क्लासेस ग्रुपिंग की सूरत में होंगी और दूसरा कॉलम हम फ्रीक्वेंसी का दिया गया होगा तो ये चीज़ कहलाएगी कॉन्टीन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। चलते हैं कॉन्टीन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए Median के फार्मूले के लिए। Median का फार्मूला इस सूरत में चेंज हो जाएगा। Median is equal to L B यानी lower class boundary plus H by F into summation F by two minus C. ये फार्मूला आपने याद रखना है। इस फार्मूले को हम कॉन्टीन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जब हमने Median फाइंड करना है तो इस ही फार्मूले को यूज़ करके हमने Median फाइंड करना है। तो चलते हैं इनकी कुछ देख लेते हैं। ये एल बी इसमें क्या है, एच इसमें क्या है, एफ़ क्या है, समेशन एफ़ क्या है, सी क्या है। L B is equal to lower class boundary of the median group. ठीक है, ये याद रखना है कि Median ग्रुप का लोअर क्लास बाउंड्री हमने लेनी है। इस, इसका मतलब है कि इसमें हमें क्लास बाउंड्री भी निकालनी पड़ेगी। यहाँ पर एच जो है वो इंटरवल है दोनों क्लासेस का, यानी गैप कितना है। यहाँ पर एफ़ जो है वो फ्रीक्वेंसी होगी, वो भी Median क्लास की या Median ग्रुप की फ्रीक्वेंसी होगी। एच जो क्लास इंटरवल है वो भी Median ग्रुप का क्लास इंटरवल होगा। समेशन ये जो सी है वो सी है cumulative frequency of the group preceding the median group, यानी Median ग्रुप के ऊपर वाली जो फ्रीक्वेंसी कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी होगी वो यहाँ पर आएगी। और समेशन एफ बाई टू जो है वो आपको पता है कैसे मालूम करते हैं कि एफ़ का जो है फ्रीक्वेंसी का हम सम करेंगे और टू से डिवाइड कर देंगे तो उससे हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। क्वेश्चन है हमारे पास, compute median from the following data. Classes given हैं ten to nineteen, twenty to twenty nine, thirty to thirty nine, forty to forty nine, fifty to fifty nine, sixty to sixty nine. Frequencies हमारे पास हैं fifteen, seventeen, twenty four, thirty one, twenty one, twelve. यहाँ पर हमने ग्रुप लिखे या यहाँ पर क्लासेस भी लिख सकते हैं, इन्होंने ग्रुप्स लिखे हैं, कोई मसला नहीं है। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है, इन्होंने एफ़ लिखा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का काम हमने किया था तो हमने थर्ड कॉलम कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का बनाया था। Median में जब भी हमने काम करना है डिस्क्रीट और कॉन्टीन्यूस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, Median फाइंड करने के लिए, तो हम सबसे पहले जो काम करेंगे वो हम कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम बनाएंगे।
कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का कॉलम आपको पता है कि कैसे बनता है, 15 एज it is, फिर 15 में 17 ऐड करेंगे 32, 32 में 24 ऐड करेंगे 56, 56 में 31 ऐड करेंगे 87 एंड सो ऑन। अब यहाँ चेक करें कि जब हम एफ़ को सम करेंगे या एफ़ को ऐड करेंगे तो यहाँ पर 120 आएगा और इसका जो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का जो लास्ट कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी बनेगी वो भी 120 ही आनी चाहिए, यानी ये 120 और ये समेशन ऑफ एफ वो इक्वल होने चाहिए, अदरवाइज़ आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अब चलते हैं इसके फार्मूले की तरफ। ये मैंने आपको इसका फार्मूला बताया था। इसके फार्मूले में यहाँ पर जो ये वाला पार्ट है summation F by two, summation F by two सबसे पहले हमने फाइंड करना है। वो क्यों फाइंड करना है सबसे पहले? वो इसलिए कि यही हमें बताएगा कि Median ग्रुप कौन सा है। Median ग्रुप के बगैर हम Median फाइंड ही नहीं कर सकते, इसलिए Median के फार्मूले में ये वाला जो पार्ट है सबसे पहले फाइंड करेंगे, यानी समेशन एफ बाई टू। चलते हैं size of summation F by twoth item. ये है 120 बाई टू। समेशन एफ हमारे पास आया है 120, इसको डिवाइड किया है 2 से, हमारे पास आ गया है नंबर सिक्सटीथ आइटम। ये सिक्सटी सिक्सटीथ आइटम कहाँ पर लाई करेगा? यही 60 नंबर हमें बताएगा कि Median ग्रुप कहाँ पर है। अब चलते हैं यहाँ पर, क्या 56 वाले कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी में सिक्सटी नंबर लाई करेगा? नहीं, 56 यहाँ पर ख़त्म हो गया है। नेक्स्ट चलते हैं 87। अब यहाँ पर चेक करें कि 87 जहाँ पर कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आ रही है, यहाँ पर मैं अगर ये एक लाइन से शो कर रही हूँ तो ये हमारा बन रहा है Median ग्रुप। अब ये वाला जो Median ग्रुप है इसमें 87 से ऊपर वाली जो फ्रीक्वेंसी कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी होगी ये हमारी सी होगी। उन्होंने यही कहा है ना, cumulative frequency of the group preceding the median group, यानी पहले वाली Median ग्रुप से जो पहले वाली फ्री कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी होगी वो यहाँ पर सी होगी अकॉर्डिंग टू फार्मूला। अब which lies in the class 40 to 49, यानी अगर हम 87 के सामने यहाँ से लाइन को शो करें तो ये हमारी क्लास होगी 40 टू 49। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी जो है वो 31 होगी, क्योंकि हमें फ्रीक्वेंसी भी चाहिए, हम फ्रीक्वेंसी वही लेंगे जो Median ग्रुप बनेगा। अब Median ग्रुप की सारी की सारी चीज़ें हमें चाहिए, ना हमें नीचे वाली चीज़ें चाहिए ना हमें ऊपर वाली चीज़ें चाहिए। हमें जस्ट यहाँ पर जो 40 टू 49 वाली क्लास है इसके अलोंग जितनी भी चीज़ें हैं, वो चाहे फ्रीक्वेंसी की सूरत में है, वो चाहे कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी की सूरत में है, वो चाहे इंटरवल की सूरत में है, चाहे वो क्लास बाउंड्री की सूरत में है, वो सारी की सारी हमें यहीं से इसी लाइन से मिलेंगी। यानी 40 टू 49 वो क्लास है जो Median ग्रुप के लिए हमने यूज़ करनी है। यहाँ पर सबसे पहले चलते हैं लोअर क्लास बाउंड्री निकालने के लिए। लोअर क्लास बाउंड्री हमें कहाँ से मिलेगी? यानी लोअर क्लास बाउंड्री हम ऐसे निकालेंगे, ये थर्टी नाइन यहाँ से और ये फोर्टी यहाँ से, इन दोनों को प्लस करेंगे और टू से डिवाइड कर देंगे तो ये हमें यहाँ की लोअर क्लास बाउंड्री मिलेगी। यानी हमने इस जगह की लोअर क्लास बाउंड्री निकालनी है। वो लोअर क्लास बाउंड्री इस जगह की कैसे हमें मिलेंगी? इन दोनों को हम प्लस करेंगे और टू से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो थर्टी नाइन पॉइंट फाइव आएगा। यानी लोअर क्लास बाउंड्री हमारे पास आ गई है थर्टी नाइन पॉइंट फाइव। अब चलते हैं फ्रीक्वेंसी के लिए। ये फ्रीक्वेंसी इसके ग्रुप के लॉन्ग जो फ्रीक्वेंसी है हमारे पास वो है थर्टी वन। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी हमारे पास आ गई थर्टी वन। एच जो है वो है इंटरवल, वो इंटरवल फोर्टी में से थर्टी को माइनस करके भी निकल सकता है, फोर्टी नाइन में से थर्टी नाइन को माइनस करके भी निकल सकता है। ये सामने इस तरह से हमने माइनस नहीं करना है कि फोर्टी नाइन में से फोर्टी को माइनस करेंगे, नहीं, हमने इसमें से पिछली क्लास को माइनस करना है, या तो फोर्टी नाइन में से थर्टी नाइन को करके आ सकता है या फोर्टी में से थर्टी को माइनस करके आ सकता है, वो सेम ही आंसर आएगा, that is equal to ten. यानी फोर्टी नाइन में से थर्टी नाइन माइनस करेंगे तब भी टेन आएगा, फोर्टी में से थर्टी माइनस करेंगे तब भी टेन आएगा। यानी एच हमारे पास हो गया है टेन, फ्रीक्वेंसी भी हमारे पास आ गई है, एच भी आ गया है, लोअर क्लास बाउंड्री भी आ गई है, और सी जो है वो यहाँ हम एरो लगा के मैंने आपको बताया था that is equal to fifty six. Ji median का फार्मूला लगाया, lower class boundary plus H by F into summation F by two minus C. यहाँ पर लोअर क्लास बाउंड्री का भी मैंने आपको बता दिया था कि फोर्टी में थर्टी नाइन ऐड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे, थर्टी नाइन पॉइंट फाइव आ जाएगा। एच यानी इंटरवल फोर्टी नाइन में से थर्टी नाइन माइनस करेंगे या फोर्टी में से थर्टी माइनस करेंगे, इक्वल टू टेन ही आएगा। फ्रीक्वेंसी Median क्लास की जो है वो थर्टी वन है, सी जो मैंने एरो लगा के आपको बताया था वो फिफ्टी सिक्स था। Median के फार्मूले में ये सारी की सारी वैल्यूज़ हमने पुट की, यानी थर्टी नाइन पॉइंट फाइव, एच की जगह पर टेन, एफ की जगह पर thirty one, summation F by two, वो जो स्टार्ट में हमने किया था, जो पहला स्टेप हमने करना होता है Median ग्रुप फाइंड करने के लिए, हमेशा ये याद रखिएगा कि जब भी हमने Median का फार्मूला अप्लाई करना है, सबसे पहला काम हमने यही करना है कि समेशन एफ बाई टू को फाइंड करना है। समेशन एफ बाई टू की जो वैल्यू आएगी तो ही हमें पता चलेगा कि Median ग्रुप कहाँ पर लाई कर रहा है। वो हमारे पास सिक्सटी आई थी माइनस सी की वैल्यू फिफ्टी सिक्स, जब हमने इसको कैलकुलेट किया तो हमारे पास जो Median की वैल्यू आई, आई है वो है फोर्टी पॉइंट सेवन नाइन।